Amazon listings को अपने product के according optimize करना तो आप सब सीखी गए होगे क्योंकि मैंने काफी videos बनाए हुए हैं लेकिन आज मैं आपको एक hack बताऊंगा जैसे आप अपने listings को special events और festivals जैसे दिवाली, Christmas, Prime Day, Independence Day, Mother's Day, etc. के लिए optimize कर सकते हैं ये strategy absolute game changer है और आपके competitor को हवा तक नहीं लगेगी कि आप कैसे उससे यदा sales generate कर रहे हैं अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो तुरंत कर लें else future में और भी hacks आने वाले हैं वो आप miss कर देंगे मैं नाम है सौरप, आप देख रहे हैं मेजी marketer चलो आपको hack बताता हूं I mean step by step दिखाता हूं तो इस hack के लिए हम helium 10 tool का cerebro feature यूज़ करेंगे और ये पता लगाएंगे कि past में इन special events पर कौन से keywords की वज़े से एक particular ACN की organic and sponsored rank along with search volume क्या था तो सबसे पहले हैं आपको helium 10 में login ले लेना है और उसके बाद tool section में जाके cerebro का जो feature है उस पर click करना है जब cerebro open हो चाएगा obviously हम Indian marketplace में ये hack apply कर रहे है तो यहाँ पर आप Indian marketplace select कर ली जगा उसके बाद हम इस example के लिए इस hack को दिखाने के लिए हम एक ACN लेंगे मैंने ये protonics का modex universal mobile holder select किया है अब हम इस का मैं ACN copy कर लेता हूं और हम cerebro में जाके reverse action run करेंगे और थोड़ी देर में आपके सारे keywords आपके आ जाएंगे इस product से related जो भी ये product यूज कर रहा है लेकिन जैसा मैंने बोला आज के hack में हम ये बता करेंगे कि prime day में sale increase करने के लिए protonics वालों ने क्या keyword यूज किये थे चीक है आपको याद होगा अगर आप existing seller है या तो आप Google search भी करके पता कर सकते हैं कि लास्ट ये प्राइम डे सेल कब हुई थी तो इंडिया में जो प्राइम डे सेल हुई थी वो जुलाइड 2023 में हुई थी तो हम इस month को select कर लेते हैं आप देखोगे इसको select करने के बाद यहाँ पे total keywords आ रहे हैं और गानिक हमारे 1800 प्लस हैं और sponsor 389 है ये month select करने के बाद आफ apply filter पे click करेंगे इसके बाद जो उस month का data है वो हमारे सामने populate हो जाएगा तो आप देखोगे total 1900 प्लस जो data है वो उस month का हमें पास आ चुका है ठीक है अब हमें क्या करना है हमें in keywords में से ये figure out करना है कि कौन से keywords हैं जिन्होंने Prime Day के लिए sales generate किया था ठीक है तो उसके लिए हम जाएंगे filters में और वापे phrases containing section में लिखेंगे and apply filters पे click कर देंगे तो आप देखोगे आपको इस सारे keywords मिल जाएंगे जो protonics ने अपनी listings में use किये थे Prime Day से related Amazon Prime Sale offer उसके बाद है Prime Day Sale in electronics आप इसको थोड़ा सा बढ़ा कर देजे Amazon Prime Day Sale 2023 और इस तरीके से ये सारे keywords उन्होंने use किये थे इसके साथ ही हर keyword का जो respective search volume था वो आपको दिख रहा है trend कितना ओपर नीचे हुआ है वो दिख रहा है organic rankings आप यहाँ पर देख सकते हैं sponsored rank आप यहाँ पर देख सकते हैं तो इस तरीके से इस hack से आप किसी भी particular product का या अपने competitor का searches देख सकते हैं कि उन्होंने किम keywords के basis पर अपनी sales increase किया है अब let's suppose आप Prime Day के जागे Father Day करना चाते हैं Mother's Day करना चाते हैं तो वो keyword आप यहाँ डालके apply filter कर सकते हैं और इस तरीके से आपको keywords की एक gold mine मिल जाएगी जिसके बारे में आपके competitor को पता ही नहीं है अगर आप Helium 10 tool purchase करने का सोच रहे हैं तो 60% discount ज़रूर avail करें especially for India, Pakistan, UAE and Turkey यह exclusive discount आपको सिर्फ amazing marketer की तरफ से मिलता है और पूरी दुनिया में कोई भी आपको इतना discount नहीं देगा हैग अच्छा लगा हो तो वीडियो को like कर दें और भी hacks लाने वाला हूँ आपके लिए तो चैनल को subscribe कर लें finally keep selling, keep smiling झाल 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 झाल